काफी लोगों के कमेंट आते हैं कि सर हम लोग नेट एक्जाम कितनी बार दे सकते सदे तो दोस्तों में अगली बार जयार दे सकता हूँ तो दोस्तों इस सारे जो डायोच वो आज आपकी इस वीटो में किलियर होने वाले आपको पूरा एंड तक देखना काफी कुस सीखने को मिलेगा हलो फ्रेंड और वालकम टू फिल्डर फूम माई नेम ही जितंदर गोष स्वामी और आपका स्वागत फिल्डर फूम में आज दोस्तों हम इस वीडियो में बात करेंगे कि आप लोग कितनी बार नेट एक्जाम दे सकते हैं आप लोग जोईन कर सकते हों जोईन काना काफी आसा आने बस आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को लाइक कर दें वाट्सप गूर्प जोइन करना है जिसका लिंग में Mention कर दिया है अब बात करते हैं यहाँ पर सबसे पहले नेट एक्जाम की दोस्तो नेट एक्जाम आप लोग कितनी बार भी दे सकते हो क्योंकि यहाँ पर कोई एज लिमिट नहीं होती है बड़ी यहाँ पर यह भी ही कि अगर आपका एक बार क्वालिफाई हो गया यहां पर कोई भी लिमिट नहीं है तो आपका भी नेट एक्जाम क्वालिफाइं कर सकते हो तो यह आपको कोई भी limit नहीं है बना अगर मैं बात करूं दोस्तों यहाँ पर जारिफ की तो जारिफ में अपर लिमिट सबसे पहली जो लिमिट है वो एज़ लिमिट आपकी जब क्रोश हो जाती उसके बाद आप जारिफ का लिए apply नहीं कर सकते हैं और अगर करना है आपको मुझे comment box में बताना है कि आपका प्लान क्या है आप लोग का आप लोगों ने कितने बार exam दे लिया है और किस-किस का नेट और जयर्व कलिफा हुआ है एक बार comment box में comment कीजे और अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like कीजे चैनल को subscribe कीजे thank you so much for watching this video have a nice day take care